नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा के लिए लघु उत्तरीय प्रश्न जो कि आपको दो नंबर से पूछे जाएंगे और ये इंटर में भी इतिहास में इस तरह का प्रश्न पूछे जाते हैं। आपको हर परीक्षा में इस तरह का प्रश्न आपको काम में आएगा। तो दोस्तों इसमें objective और लघु उत्तरीय देख रहे हैं प्रश्न है जो कि दो नंबर से बिहार बोर्ड मैट्रिक और इंटर में पूछे जाएंगे। तो पहला प्रश्न आप देख रहे हैं कि स्वदेशी आंदोलन क्या है। तो दो, दोस्तों आपको स्वदेशी आंदोलन के बारे में मिल जाए प्रश्न तो आप डायरेक्ट इस तरह से यहाँ पर उत्तर लिखिएगा और लिखिएगा स्वदेशी आंदोलन 1905 ईस्वी 7 अगस्त 1905 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, विदेश का जो वस्तु था उसे बहिष्कार, बहिष्कार कर, बहिष्कार मतलब कि बाहर निकालना, बाहर फेंकना, यहाँ उसका कोई काम नहीं, बहिष्कार करने का प्रस्ताव पारित किया। तो बहिष्कार करने का प्रस्ताव पारित कब किया था? 7 अगस्त 1905 को, जो स्वदेशी आंदोलन कहलाया। स्वदेशी मतलब अपने देश का स्वयं आंदोलन। देश के सभी मुख्य शहरों, देश के सभी मुख्य शहरों में बड़े पैमाने पर विदेशी वस्तुओं की होली यानी होलिका दहन। होलिका दहन क्या करते हैं हम लोग दोस्तों, होली में जो जलाते हैं ना, उसी तरह से वस्तुओं का क्या क्या होली जलाई गई। होलिका दहन, होलिका जैसे होलिका दहन होता है ना, उसी तरह से विदेश का वस्तु को जलाया गया और स्वदेशी आंदोलन 1905 ईस्वी को आरंभ हुआ था। तो स्वदेशी आंदोलन के बारे में आप समझ गए होंगे कि विदेश का जो वस्तु अपने देश में बिकता था उसे बहिष्कार किया, बाहर फेंका और विदेश का जो वस्तु था अपने बड़े-बड़े शहरों में उसे, उसे, उसे विदेश की वस्तुओं को होलिका दहन की तरह जला करके बहिष्कार किया था। अब अगला प्रश्न है कि मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुआ लिखे, मुस्लिम लीग क्या था इस पे लिखे। तो दोस्तों आप उत्तर में लिखिएगा मुस्लिम लीग, जब भी प्रश्न आपको आ जाए तो उत्तर में आप लिख सकते हैं इस तरह का कि मुस्लिम लीग 1906 में आगा खान ढाका के नवाब सलीमुल्लाह तथा नवाब मोहसिन उल मुल्क के नेतृत्व में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की, मुस्लिम लीग की अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना ढाका में की गई थी। मुस्लिम लीग ने बंगाल विभाजन का समर्थन किया, जिससे हिंदू तथा मुस्लिम समुदाय के बीच सांप्रदायिक मतभेद उत्पन्न हुए। तो दोस्तों मुस्लिम लीग को भी आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। अगला प्रश्न है कि कांग्रेस में विभाजन क्या है, कांग्रेस विभाजन क्या था, कांग्रेस विभाजन पर प्रकाश डालें, कांग्रेस विभाजन पर टिप्पणी लिखें। तो आप उत्तर में लिखिएगा इस तरह से, उत्तर में यहाँ लिख दीजिएगा और लिखिएगा कांग्रेस में विभाजन 1907 ईस्वी, 1907 ईस्वी। तो इस तरह से डैश दे करके लिखिएगा। 1907 में आयोजित सूरत अधिवेशन में, में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस गरम दल और नरम दल नामक दो दलों में विभाजित हो गई। तो दोस्तों आप लोग समझ गए कि कांग्रेस विभाजन क्या था। 1907 ईस्वी में आयोजित सूरत में एक अधिवेशन हुआ, सूरत में एक अधिवेशन हुआ जिसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गरम दल, एक गरम दल और नरम दल, गरम दल और नरम दल नामक दो दलों में विभाजित हो गई। गरम दल के नेता लोकमान्य तिलक। अब गरम दल के नेता कौन थे? लोकमान्य तिलक, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्र पाल तथा, तथा नरम दल के नेता, नरम दल के नेता देखिए, नरम दल के नेता गोपाल कृष्ण गोखले। सूरत कांग्रेस की अध्यक्षता रास बिहारी बोस ने की थी। तो दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे। एक क्वेश्चन और है कि मिंटो मार्लो सुधार, समझ गए होंगे कि मार्लो मिंटो सुधार 1909 ईस्वी में हुआ था। यह objective में पूछा जाएगा। इसके द्वारा हिंदुओं तथा मुसलमानों के बीच दरार डालने की कोशिश की गई, दरार डालने की कोशिश की गई किसमें? मिंटो मार्लो सुधार। कि भारत में हरित क्रांति से जुड़े वैज्ञानिक का नाम है, यानी प्रश्न है क्या भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? Option A doctor M S Swaminathan, option B S S Bhatnagar, option C Homi Jehangir Bhabha, option D Raja Raman.
तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। भारत में हरित क्रांति का जनक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। अगला प्रश्न है आपका, भारत का सबसे बड़ा सोयाबीन उत्पादक राज्य। भारत का सबसे बड़ा सोयाबीन उत्पादक राज्य है आपका मध्य प्रदेश, इसलिए इसे सोया प्रदेश भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है आपका, दोस्तों यह सभी प्रश्न बिहार बोर्ड में बहुत बार पूछे गए हैं। प्रश्न है, भारत का एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है। भारत का एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है कौन है? तो जम्मू कश्मीर हो जाएगा। एकमात्र राज्य केसर उत्पादन कहाँ होता है? जम्मू कश्मीर में ही केसर का उत्पादन होता है। अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा राज्य जूट का प्रमुख उत्पादक राज्य है? भारत का कौन सा राज्य जूट का प्रमुख उत्पादक राज्य है? Option A Assam, option B Bihar, option C Paschim Bengal, option D Jharkhand. तो भारत का सबसे ज्यादा उत्पादन करने वाला जूट पश्चिम बंगाल है। ऑप्शन नंबर सी सही है, पश्चिम बंगाल। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वोत्तम चाय कहाँ पैदा होती है? भारत में सबसे ज्यादा चाय उत्पादन किस राज्य में की जाती है या कहाँ का कहाँ किया जाता है? तो आप सभी जानते हैं कि भारत में चाय सर्वाधिक उत्पादन होता है असम में। तो असम का एक दार्जिलिंग स्थान है जहां होता है दार्जिलिंग। तो भारत में सबसे ज्यादा चाय उत्पादन कहाँ होता है, चाय पैदा कहाँ होती है? दार्जिलिंग में। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य। भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य। Option A Uttar Pradesh, option B Maharashtra, option C Tamil Nadu, option D Punjab. तो भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य आपका महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है आपका, श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? तो श्वेत क्रांति संबंधित है दूध उत्पादन से, ऑप्शन नंबर बी सही है, दूध उत्पादन से।
अगला प्रश्न है, ऑपरेशन फ्लड का संबंध है। ऑपरेशन फ्लड का संबंध है दूध उत्पादन से। ऑप्शन नंबर डी सही है, दूध उत्पादन से। प्रश्न है, दूध उत्पादन के क्षेत्र में श्वेत क्रांति लाने का श्रेय किसे जाता है? दूध उत्पादन के क्षेत्र में श्वेत क्रांति लाने का श्रेय किसे जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, डॉक्टर वर्जी कुरियन। डॉक्टर वर्जी कुरियन को जाता है। प्रश्न है, गुलाबी क्रांति का संबंध किससे है? गुलाबी क्रांति का संबंध किससे है? टमाटर उत्पादन से, झींगा उत्पादन से, ऑप्शन सी मांस उत्पादन से, ऑप्शन डी। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, झींगा उत्पादन से। गुलाबी क्रांति किससे संबंधित है? झींगा उत्पादन से। प्रश्न है, भारत में सबसे अधिक कॉफी उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? भारत में सबसे अधिक कॉफी उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो भारत में सबसे ज्यादा कॉफी उत्पादन किस राज्य में होता है? कमेंट करें अगर आप पहले से जान रहे तो। Option A Maharashtra, option B Karnataka, option C Tamil Nadu, option D Kerala. तो भारत में सबसे ज्यादा कॉफी उत्पादन होता है कर्नाटक में। ऑप्शन नंबर बी सही है, कर्नाटक। अगला प्रश्न है आपका दोस्तों, देखिए टिक लगा हुआ है, आप सभी तो समझ गए होंगे। नेताजी नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ है? दोस्तों यह प्रश्न बहुत बार पूछा गया है मैट्रिक और इंटर में, नहीं विश्वास है तो आप क्वेश्चन बैंक उल्टा करके देखें। प्रश्न है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ है? तो कोलकाता में। पहले से टिक लगा हुआ दोस्तों, आप लोग समझ गए होंगे। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है आपका मुंबई। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? मुंबई।
प्रश्न है, भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? तो आपके सामने आंसर लगा हुआ है, ठीक दोस्तों, अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ बहत्तर। दोस्तों जो ये याद किया था ना उसने ये टिक लगा दिया है, अब इसको मिटा करके बना देंगे। तो आप लोग समझ गए होंगे, आप लोग पहले से भी जानते होंगे, बहुत ही अच्छा प्रश्न था। भारत में पहली बार जनगणना कब हुआ था? अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में, याद रखिएगा, क्योंकि ये बिहार बोर्ड मैट्रिक और इंटर में पूछे जाने वाला प्रश्न है। प्रश्न है, भारत में पहली बार जनगणना किस वायसराय के शासनकाल में हुआ था? भारत में पहली बार जनगणना किस वायसराय के कार्यकाल में हुआ था? तो भारत में सबसे पहली बार जनगणना अठारह सौ बहत्तर में हुआ था, लॉर्ड मेयो के शासनकाल में। लॉर्ड मेयो याद रखिएगा, लॉर्ड मेयो, लॉर्ड मेयो के शासनकाल में भारत में पहली बार जनगणना हुआ था अठारह सौ बहत्तर में। अगला प्रश्न है आपका, भारत में जनगणना, भारत में, भारत में जनगणना का क्रमवार कब से प्रति दस वर्ष के अंतराल पर किया जा रहा है? यानी कि भारत में जनगणना जो होता है प्रत्येक कितने साल पे होता है? दस साल पे होता है। तो अभी दो हज़ार ग्यारह में जनगणना हुआ था और दो हज़ार इक्कीस में तो लॉकडाउन लगा था, तो अभी जनगणना हो रहा होगा। तो भारत में जनगणना का क्रमवार आकलन, आकलन कब से दस वर्ष के अंतराल पर किया जा रहा है? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में, अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। अगला प्रश्न है, बाघ परियोजना प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष प्रारंभ हुआ? बाघ परियोजना प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष प्रारंभ हुआ? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। प्रश्न है, भारत की जनसंख्या के इतिहास में सांख्यिकीय विभाजन, विभाजन वर्ष किसे कहा जाता है? तो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। के दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है आपका उत्तर प्रदेश। भारत में सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश।
प्रश्न है, काली मिट्टी किस फसल की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है? काली मिट्टी किस फसल की खेती के लिए सर्वाधिक सर्वाधिक उपयोगी होती है? तो काली मिट्टी कपास के लिए सर्वाधिक उपयोगी होती है। ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न है, रेगुर नाम है, रेगुर नाम है किसका? तो रेगुर मृदा का नाम है, यानी मिट्टी का नाम है, काले मिट्टी का। रेगुर किसका नाम है? काली मिट्टी का नाम है रेगुर। रेगुर मृदा किसे कहते हैं? काली मृदा, काली मिट्टी को कहते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में सिंचाई का सबसे प्रमुख साधन है। भारत में सिंचाई का सबसे प्रमुख साधन है क्या? नहर। भारत में सबसे प्रमुख सिंचाई का साधन क्या है? नहर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक खरीफ की फसल है? निम्नलिखित में से कौन सी एक खरीफ की फसल है? तो चावल, आप सभी पहले से जानते होंगे क्या है, चावल। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी एक रबी की फसल है? निम्न में से कौन सी एक रबी की फसल है? तो चना। रबी फसल कब बोई जाती है? जब आप रबी यानी रजाई के अंदर रहते हैं, यानी कि ठंडी मौसम में होता है। गेहूं, चना, चना का झाड़ जो खाते हैं आप लोग पका करके। तो निम्न में से कौन सी एक रबी फसल है? चना रबी फसल है। प्रश्न ये पच्चीसवां दोस्तों, ये पच, ये क्योंकि क्वेश्चन छांट छांट के चुन चुन के निचोड़ करके लाए हैं जो कि बिहार और मैट्रिक परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो ये लास्ट नंबर प्रश्न है 25 नंबर। निम्नलिखित में से कौन सी एक नकदी फसल है? निम्नलिखित में से कौन सी एक नकदी फसल है? तो तंबाकू एक नकदी फसल है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, तंबाकू। तो दोस्तों ये पच्चीस, ये पच्चीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बिहार बोर्ड मैट्रिक और इंटर के लिए। आप इनमें से किसी भी प्रश्न का उत्तर पहले से जान रहे हैं तो कमेंट में बताइएगा, और अगर नहीं जान रहे हैं तो ये सभी प्रश्न को रट लो, क्योंकि इसमें से आपको पक्का प्रश्न आएगा ही आएगा। तो फिर मिलते हैं कल। जय हिंद, जय भारत।